नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप और स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर। दोस्तों, हम लोगों ने भक्ति एवं सूफी आंदोलन पर एक श्रृंखला प्रारंभ की थी, जिसमें हम लोगों ने भाग एक पूरा करा दिया है और उसी कड़ी में आज हम भाग दो लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट थी कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल गुरु नानक का जन्म स्थल था? अमृतसर, नाभा, ननकाना या नांदेड़? तो आप देखेंगे जो है गुरु नानक का जन्म 15 अप्रैल चौदह को पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के ननकाना साहिब जिले में हुआ था और इनकी मृत्यु जो है पंद्रह में ही डेरा बाबा नामक करतारपुर पाकिस्तान नामक स्थान पर हुई थी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, ननकाना। ओके, अगला प्रश्न पे आते हैं। जिसके शासन में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की वह कौन था? फिरोज शाह तुगलक, सिकंदर लोदी, हुमायूं या अकबर? तो इसका आंसर देखते हैं, ऑप्शन बी सिकंदर लोदी होगा। गुरु नानक जी ने सिख धर्म की स्थापना सिकंदर लोदी, सिकंदर लोदी के समय में की थी और नानक जो थे एकेश्वरवाद में विश्वास रखते थे तथा निर्गुण ब्रह्म की उपासना पर बल देते थे। उनका मानना था कि ईश्वर जो है एक है, वह निर्गुण है और निरंकार है। वह अवतारवाद में विश्वास नहीं रखते थे। तो इस प्रकार इसका आंसर होगा सिकंदर लोदी। प्रश्न संख्या अट्ठाईस पे आते हैं। ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता। आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी। <clears throat> यह सिद्धांत किस भक्ति संत का है? रामानंद, नानक, दादू या रामानुज? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, गुरु नानक। इनका मानना था कि ईश्वर जो है व्यक्ति के गुणों को जानता है पर वह उसकी जाति के बारे में नहीं पूछता, क्योंकि दूसरे लेख में जो है कोई जाति नहीं है। गुरु नानक जी ने ही गुरु का लंगर नाम से जो है मुक्त सामुदायिक रसोई की शुरुआत की थी और उनके अनुयायी जो है किसी भी जाति पर ध्यान दिए बिना एक साथ भोजन करते थे। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, गुरु नानक। प्रश्न संख्या उनतीस पे आते हैं। मीराबाई इनमें से किसके समकालीन नहीं थी? तुलसीदास के, चैतन्य महाप्रभु के, गुरु नानक के या रामकृष्ण परमहंस के? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, ये रामकृष्ण परमहंस के समकालीन नहीं थी, क्योंकि मीराबाई का जन्म जो है चौदह सौ अंठानवे में हुआ था। उसी के आसपास जो है तुलसीदास, चैतन्य महाप्रभु और गुरु नानक का जन्म भी होता है। लेकिन जो है रामकृष्ण परमहंस का जन्म जो है अठारह सौ छत्तीस में हुआ था, लगभग चार सौ साल बाद, तो उनके समकालीन नहीं थी। ओके, प्रश्न संख्या तीस पे आते हैं। भक्ति, प्रसिद्ध भक्त कवयित्री मीराबाई के पति क्या नाम था? राणा रतन सिंह, राजकुमार भोजराज, राणा उदय सिंह या राणा सांगा। तो इसका सही जवाब होगा राजकुमार भोजराज। और ये जो इनका विवाह जो हुआ था उदयपुर के जो प्रसिद्ध शासक राणा सांगा थे, उनके सबसे बड़े पुत्र जो युवराज भोजराज साथ हुआ था, किंतु जो है विवाह के कुछ समय बाद ही जो है इनकी मृत्यु हो जाती है। और पति की मृत्यु के बाद जो है मीराबाई ने जो है अपना समूचा जीवन जो है कृष्ण की भक्ति में अर्पित कर दिया था। <clears throat> प्रश्न संख्या इकतीस पे आते हैं। राम गोविंद के रचनाकार कौन है? मीराबाई, नरहरि, सूरदास, रसखान। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, राम गोविंद की रचनाकार जो है आ, मीरा जी हैं। और इनके अन्य जो रचनाएँ हैं उनमें जो है नरसी जी की मायरा, गीत गोविंद टीका, राग गोविंद और राग सोरठा आदि के पद है। और उनके गीतों का संकलन भी है जो मीराबाई की पदावली नामक ग्रंथ में किया गया है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का आंसर ए होगा। प्रश्न संख्या बत्तीस पे आते हैं। निम्नलिखित संतों को <clears throat> उनके कालानुक्रम में नियोजित करिए। पहले कबीर, फिर नामदेव, मीराबाई, नानक। और कूट दिए हैं एक दो तीन चार, चार तीन दो एक, दो एक चार तीन या चार एक तीन दो। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, दो एक चार तीन। सबसे पहले नामदेव जी काल आता है जो बारह सत्तर से तेरह सौ पचास तक थे। फिर जो आते हैं उसके बाद आपके कबीरदास, इनका जन्म जो तेरह सौ अंठानवे से पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी। उसके बाद आपके जो है गुरु नानक जी आते हैं जिनका जन्म जो है चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनतालीस है। और लास्ट में मीराबाई का समय चौदह सौ अंठानवे से पंद्रह सौ छियालीस। तो इस प्रकार आंसर होगा दो एक चार तीन। प्रश्न संख्या तैंतीस पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन इस्लाम से प्रभावित था? चैतन्य, मीराबाई, नामदेव या वल्लभाचार्य। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, नामदेव। नामदेव मूर्ति पूजा, व्रत, उपवास, तीर्थ यात्रा एवं कठोर शरीर साधना के मार्ग के खिलाफ थे। तो इस दृष्टि से माना जाता है कि वो इस्लाम से जो है प्रभावित प्रतीत होते हैं। ओके, प्रश्न संख्या चौंतीस पे आते हैं। चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से संबंधित हैं? वैष्णव, शैव, बौद्ध या सूफी। तो चैतन्य महाप्रभु थे ये जो है वैष्णव संप्रदाय के जो है अंतर्गत जो है कृष्ण भक्ति से संबंधित थे। और इनके बचपन का नाम था निमाई। और इन्होंने जो है कृष्ण को अपना आराध्य मानकर उन्हीं की भक्ति में प्रचार किया। और ये कुछ दिन जो है वृंदावन में भी थे और कीर्तन जलूसों आदि के माध्यम से गलियों में घूम घूम कर जो है कृष्ण लीलाओं का कीर्तन किया करते थे। ओके, प्रश्न संख्या पैंतीस पे आते हैं, तुलसीदास किसके समकालीन थे? अकबर तथा जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब या बाबर तथा हुमायूं। तो तुलसीदास जो है अकबर और जहांगीर के जो है समकालीन थे। ओके, और अबुल फजल ने जो है आईने अकबरी में इनका जो है नाम का उल्लेख भी किया है। प्रश्न संख्या छत्तीस में आते हैं, रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता कौन थे? तुलसीदास, वाल्मीकि, सूरदास या वेदव्यास। तो रामचरितमानस की रचना जो है गोस्वामी तुलसीदास ने अपनी अवधी भाषा में किया था। Option A is the right answer. प्रश्न संख्या सैंतीस पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रचना संत तुलसीदास की नहीं है? गीतावली, कवितावली, विनय पत्रिका या साहित्य रत्न। तो इसमें साहित्य रत्न जो है ये जो है तुलसीदास की रचना नहीं है। गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित जो है बारह ग्रंथ जो है प्रसिद्ध है, जिसमें से पांच बड़े और सात छोटे ग्रंथ हैं। बड़े ग्रंथों में दोहावली, गीतावली, कवितावली, रामचरितमानस तथा विनय पत्रिका है। और छोटे ग्रंथों में जो है पार्वती मंगल, जानकी मंगल, बरवै रामायण, वैराग्य संदीपनी, कृष्ण गीता गीतावली आदि हैं। ओके, और साहित्य रत्न जो है गोस्वामी तुलसीदास की रचना नहीं है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अड़तीस पे आते हैं, विनय पत्रिका के रचयिता कौन है? तुलसीदास, सूरदास, कबीर या केशवदास। तो अभी हमने बताया था कि विनय पत्रिका जो है इनके बड़े ग्रंथों में आती है और ये इसके रचनाकार जो है Goswami Tulsidas. Option A is the right answer. प्रश्न संख्या उनतालीस पे आते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? ध्रुवदास भगत नामावली, नाभादास भक्तमाल, रस खान रसिक प्रिया या उस्मान चित्रावली। तो आप देखेंगे ऑप्शन सी जो है इसमें सही सुमेलित नहीं है, क्योंकि जो है रसिक प्रिया जो है ये केशवदास की प्रसिद्ध रचना है, ठीक है, न कि रस खान की। बाकी सभी सुमेलित हैं, ये ऑप्शन सी सही सुमेलित नहीं है। रसिक प्रिया जो है आचार्य केशवदास की प्रसिद्ध रचना है। ओके, प्रश्न संख्या चालीस पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन वारकरी संप्रदाय का संत था? निम्बार्क, चक्रधर, नामदेव या रामदास। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, नामदेव। और इसकी संप्रदाय के रूप में जो प्रसिद्ध विचारधारा थी, इसकी स्थापना जो है नामदेव ने की थी और इन्होंने जो है रहस्यवादी जीवन की दीक्षा और ईश्वर के सर्वव्यापी स्वरूप से लोगों को परिचित कराया था। तो वारकरी संप्रदाय के जो संत थे वो थे Namdev. Option C the right answer. प्रश्न संख्या इकतालीस पे आते हैं, वारकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ अवस्थित है श्रृंगेरी में, पंढरपुर में, नदिया में या वाराणसी में। तो वारकरी संप्रदाय की जो मुख्य पीठ है यह महाराष्ट्र के जो है पंढरपुर में है और इनके संतों में जो नामदेव और तुकाराम का नाम जो प्रसिद्ध आता है। और वारकरी संप्रदाय में जो है विठोबा की पूजा की जाती थी और विठोबा जिनको जो है कृष्ण का अवतार माना जाता था। ओके, प्रश्न संख्या बयालीस पे आते हैं। भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? बाबर, अकबर, जहांगीर या औरंगज़ेब? तो भक्त तुकाराम जो है जहांगीर और शाहजहां के समकालीन थे, क्योंकि विकल्प में शाहजहां नहीं है तो इस प्रकार ऑप्शन सी जो है जहांगीर का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या तिरालीस पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन भक्ति आंदोलन का प्रस्तावक नहीं था? नागार्जुन, तुकाराम, त्यागराज या वल्लभाचार्य? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए नागार्जुन। ये भक्ति आंदोलन के प्रस्तावक नहीं थे, ये जो है शून्यवाद के संस्थापक थे। ओके, प्रश्न संख्या चौवालीस पे आते हैं। भारत में चिश्तिया सूफी मत को इस, किसने स्थापित किया था? ख्वाजी, ख्वाजा बदरुद्दीन ने, ख्वाजा मोइनुद्दीन ने, शेख अहमद सरहिंदी ने या शेख बहाउद्दीन जकारिया ने? तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने। चूंकि चिश्तिया सूफी मत की जो स्थापना अफगानिस्तान के चिश्त में अबू इसहाक सिमी चिश्ती और उनके शिष्य जो है ख्वाजा अबू अहमद अब्दाल ने की थी, किंतु भारत में सर्वप्रथम इसका प्रचार जो है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा हुआ था और वे बारहवीं शताब्दी में जो है मोहम्मद गोरी के साथ भारत आए थे और उन्होंने जो है अजमेर राजस्थान में अपना निवास बनाया था। ओके, प्रश्न संख्या पैंतालीस पे आते हैं। भारत में चिश्तिया संप्रदाय का प्रथम सूफी संत कौन था? शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, हमीदुद्दीन नागौरी, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी या निजामुद्दीन औलिया। तो अभी हमने पढ़ा कि भारत में जो है इसकी जो संत थे प्रमुख वो थे शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। ओके, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छियालीस, निम्नलिखित निम्नलिखित सूफी संतों में से कौन एक सर्वप्रथम अजमेर में बस गए थे? शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, शेख निजामुद्दीन औलिया या शेख सलीम चिश्ती? तो सही जवाब होगा शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। अभी हमने पढ़ा कि ये बारहवीं शताब्दी में जो है मोहम्मद गोरी के साथ भारत आ गए थे और उन्होंने अजमेर में राजस्थान में जो है अपना निवास बनाया था। ओके, प्रश्न संख्या सैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सूफीवाद की चिश्तिया शाखा का संस्थापक था? शेख मुहीउद्दीन, शेख जियाउद्दीन अबुल जीवा, ख्वाजा अबू अब्दाल या ख्वाजा बहाउद्दीन। तो हमने अभी पढ़ा था कि चिश्तिया सूफी मत की स्थापना अफगानिस्तान के जो है चिश्त में अबू इसहाक शम्स चिश्ती और उनके शिष्य जो है ख्वाजा अबू अहमद अब्दाल ने की थी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी। प्रश्न संख्या अड़तालीस पे आते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे? ख्वाजा अब्दाल चिश्ती, शाह वली उल्लाह, मीर दर्द या ख्वाजा उस्मान हारूनी। तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी ख्वाजा उस्मान हारूनी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जन्म अफगानिस्तान के जो दक्षिणी प्रांत सिजिस्तान में लगभग जो है ग्यारह सौ अड़तीस उनतालीस में हुआ था। बाद में वो अपने माता पिता के साथ जो है खुरासान प्रांत में बस गए थे और निशापुर के हारून में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने जो है ख्वाजा उस्मान चिश्ती हारूनी के जो है शिष्य बन गए थे। ओके, प्रश्न संख्या उनचास पे आते हैं। अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर नजर या भेंट भेजने वाला प्रथम मराठा सरदार कौन थे? नवाब अली बहादुर, राजा साहू, शिवाजी के पौत्र, या पेशवा बालाजी विश्वनाथ, या डी पेशवा बालाजी राव। तो उसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, राजा साहू, शिवाजी के पौत्र। इन्होंने जो है अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर नजर या भेंट भेजी थी। आज का अंतिम प्रश्न आते हैं। शेख निजामुद्दीन औलिया शिष्य थे शेख अलाउद्दीन साबिर के, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के, बाबा फरीद के या शेख अहमद सरहिंदी के। तो शेख निजामुद्दीन औलिया थे बाबा फरीद के जो है शिष्य थे और इनका पूरा नाम था फरीदुद्दीन गंज ए सकर, जिन्हें जो है बाबा फरीद के नाम से जाना जाता था। और इनका जन्म जो है वर्तमान पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के जो है मुल्तान जिले के कोठेवाल गांव में हुआ था। ओके, तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे आज के 25 महत्वपूर्ण प्रश्न पूरे हुए और हम लोगों ने दो पार्ट पूरे करा दिए हैं। जिन लोगों ने पहले का पार्ट नहीं देखा है वो जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारा साथ देने के लिए, हमारा हौसला बढ़ाए रखने के लिए धन्यवाद।